नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब channel में। दोस्तों आज हम बात करने वाले वीडियो को बढ़ाने के लिए आपको किन किन दवाई का इस्तेमाल करना चाहिए जो आप लोगों के शरीर के अंदर वीर्य पैदा कर देगी। दोस्तों अगर आपके शरीर के अंदर वीर्य होगा तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों वीर्य हमारे शरीर की मणि होती है और अगर मणि नहीं होगी तो हमारा शरीर नहीं चलने वाला है। दोस्तों आपने सुना भी होगा, सांप के पास अगर मणि है तो वह राजा होता है, अगर मणि नहीं होती तो वह कुछ नहीं होता। इसलिए हमारे शरीर के अंदर भी एक वीर्य ऐसा है जो हमारे शरीर की मणि है, उसे अगर हम बचा कर रखते हैं तो हमारे शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अगर हम उसे वेस्ट करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। दोस्तों आप कल्पना भी नहीं कर सकते, अगर हमारे शरीर के अंदर से वीर्य खत्म हो जाता है तो हम उसे कैसे इकट्ठा कर सकते हैं, बहुत ही मुश्किल हो जाती है। दोस्तों दोस्तों आज हम बात चर्चा करने वाले हैं वीडियो को बढ़ाने के लिए आप लोग को कौन सा ऐसा टॉनिक है या कौन सी ऐसी जड़ी बूटी है जो आप लोगों का वीर्य बढ़ा देगी, जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा और लाइफ में भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं वीर्य के कौन कौन से फायदे हो सकते हैं। दोस्तों अगर आपके शरीर के अंदर वीर्य होगा तो आपके लाइफ में बच्चे भी होंगे। दोस्तों अगर आपके शरीर के अंदर वीर्य होगा तो आपके दिमाग में भी तरी होगी और आपका दिमाग भी काम करेगा। दोस्तों साइंटिस्ट का दिमाग किस लिए काम करता है? क्योंकि साइंटिस्ट अपने वीर्य को वेस्ट नहीं करता, वह अपने वीर्य को अपने काम में लगाता है। जब हमारे शरीर के अंदर वीर्य होगा तो हमारा शरीर प्रेरित होगा किसी काम को करने के लिए। अगर हमारे शरीर के अंदर वीर्य ही नहीं होगा तो हम क्या कर पाएंगे? दोस्तों वीर्य खत्म होने का सबसे पहला कारण है कि आपके पैरों में दर्द होने लगता है, आपकी कमर में दर्द होने लगता है, आपके सिर में चक्कर आने लगती है और आपको धुंधलापन दिखाई देने लगता है, आपका शरीर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होने लगता है, आप कुछ भारी काम भी नहीं कर सकते। दोस्तों बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जो आप लोगों को वीर्य कम की वजह से नज़र आ जाएंगे। अगर आपके शरीर के अंदर वीर्य होगा तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, आप हर काम में माहिर होंगे, जो भी काम आप करोगे वो काम आपका पूरा होगा और आपको आने वाले समय में बच्चे भी पैदा होंगे। जिसके वीर्य नहीं होता उसके बच्चे भी पैदा नहीं होते। दोस्तों सेक्स पावर अलग चीज़ है और वीर्य अलग चीज़ है। दोस्तों वीर्य अगर गाढ़ा होगा तो सेक्स पावर भी बढ़ेगी और अगर आपका वीर्य ही पतला होगा तो आपकी सेक्स पावर भी कहाँ से बढ़ेगी। दोस्तों आपने सुना ही होगा, अगर गन्ने का जूस नहीं पकेगा कढ़ाई में तो उसका गुड़ कैसे बन पाएगा। यही यही हमारे शरीर पर निर्भर होता है। अगर हम अपने वीर्य को एक कच्चा ही निकाल देते हैं तब वह कहाँ से गाढ़ा होगा, और गाढ़ा होने के बाद हमारे शरीर के अंदर स्पर्म होते हैं जिन्हें कीटाणु भी कहते हैं, वे कैसे पैदा होंगे। इसलिए अपने वीर्य को बचा कर रखना चाहिए। दोस्तों अपने वीर्य को बचाने से आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होता है। दोस्तों बात करते हैं कि वह कौन सा नुस्खा है जिससे आप लोगों का वीर्य बहुत ही अच्छा और गाढ़ा हो जाएगा और आप लोगों को लाइफ में कोई भी समस्या नहीं होने वाली है और आपका वीर्य बढ़ता रहेगा तो आपके शरीर की ग्रोथ भी बढ़ेगी और आपका लाइफ में कुछ करने को भी मन करेगा। दोस्तों आपको सतावर लेनी है थोड़ी सी, यानी कि 50 ग्राम आपको सतावर लेनी है, 50 ग्राम लेना है अश्वगंधा और आपको 50 ग्राम लेने हैं कोच के बीज। दोस्तों यह तीन ऐसी जड़ी बूटी है, अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी पेशाब की समस्या, पेशाब में जलन आना, आपके शरीर के अंदर कमजोरी आना, आपके अंदर खून की कमी आना, वीर्य की कमी आना, दोस्तों बहुत सारी ऐसी समस्या है जिन्हें ये तीन ही चीज़ बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देती है। दोस्तों बहुत अच्छा नुस्खा है, अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों बात करते हैं इसे बनाने की विधि। आप इन तीनों को इकट्ठा करके पीस लीजिए और पीसने के बाद आप छलनी की सहायता से इसे छान लीजिए। छानने के बाद आप एक डब्बे में पैक कर दीजिए। आपकी चूर्ण बिल्कुल तैयार हो चुकी है। दोस्तों आप इसे सुबह और शाम एक एक चम्मच ताज़े पानी से इस्तेमाल कीजिए। अगर आप इसे 40 दिन इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा फायदा होगा और आपको शरीर के अंदर इतनी ज़्यादा एनर्जी महसूस देगी और आपका शरीर भी ग्रोथ करने लगेगा। दोस्तों वीर्य तो हम अकेले भी निकाल सकते हैं पर उसका फ़ायदा कुछ नहीं होता। अगर हम शरीर बनाते हैं तो उसका फ़ायदा अनेक होते हैं। दोस्तों बस मैं तो ऐसा ही करता हूँ कि आप अपने शरीर का बिल्कुल ध्यान रखिए और जी मैंने आपको जड़ी बूटी बताई है, आप इस जड़ी बूटी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, क्योंकि अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को थोड़ी बहुत ही भी पसंद आई होगी। तो अभी हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप हमारी वीडियो को लास्ट तक देख रहे हैं तो आपको शायद थोड़ी बहुत ही हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सके और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले वॉच कर सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।